नमस्कार दोस्तों, Out Of Box में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आपको कमर दर्द है, घुटनों में पेन है, चोट है, हड्डी का कोई रोग है, मोच है, मांसपेशियों में कोई पेन है या ब्लड सर्कुलेशन ठीक से नहीं हो रहा है, तो आपको चिंता करने की जरूरत आज नहीं है, क्योंकि आज की जो वीडियो है उसी से संबंधित है। हमारे हाथ में एक आयुर्वेदिक तेल है पतंजलि का, जिसका नाम है पीड़ांतक तेल। ये तेल इतना इफेक्टिव है कि जितने भी हमने दर्द अभी बताया है उस सब में आराम देगा, आपको हर चीज में आराम देगा। ये पतंजलि के आपको स्टोर से मिल सकता है, ऑनलाइन आप मंगा सकते हैं। इसकी प्राइस है 60 रुपीज। आप यहाँ पे देख रहे हैं 60 रुपीज, और इसमें 60 रुपीज में आपको 100 ml की क्वांटिटी मिलती है। जब आप इसको मालिश करेंगे तो 1 से 5 ml तक आप ले सकते हैं। हल्के हाथ से आपको मालिश करना है, दिन भर में 3 बार मालिश करना है। बट आप डॉक्टर से सलाह जरूर लें, डॉक्टर की सलाह के बाद ही इसका यूज आप शुरू कर सकते हैं। ये अगर आपको कुछ दिनों से पेन है तो आपको इसका इफेक्ट 3 से 4 दिन में आपको इसका इफेक्ट मतलब आराम मिलना शुरू हो जाएगा। अगर दर्द पुराना है, बहुत लोगों को 3-3, 4-4 साल, 5-5 साल, 10-10 साल से पेन होता है, तो उन लोगों को लगभग 12 से 15 दिन में आराम मिल जाएगा। सबसे खास बात क्या है इस आयुर्वेदिक तेल का, इसमें ये पूरी जो है एक जड़ी बूटी की लिस्ट है, जो इसमें इन जड़ी बूटियों से मिलाकर के ये तेल बनाया गया है, लगभग 20 से 25। तो आप लोग सोच सकते हैं कि 20 से 25 जड़ी बूटियों से जब ये तेल बना है तो कितना इफेक्टिव होगा, कितना असरदार होगा। और यही वजह है कि ये आपको आराम देता है दर्द में। और एक चीज और आपको ध्यान रखना है कि जब आप मालिश करेंगे तो तेज हवा या पंखे के नीचे नहीं करेंगे, क्योंकि ये तभी इफेक्टिव होगा जब तेल जहां पे पेन हो रहा है आपको वहां पे सोखेगा या अवशोषित करेगा, तभी आपको जल्द आराम मिलेगा। वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट के माध्यम से बताइए, इसको शेयर करिए। जितने भी लोग हैं जिन लोगों को प्रॉब्लम है, जो लोग दर्द से बहुत दिनों से परेशान हैं, उन तक इस वीडियो को जरूर शेयर करिए। हाथ जोड़कर हमारी प्रार्थना है कि जो पेन होता है बहुत ही दर्ददायक होता है, उसको लोग सह नहीं पाते हैं, तो आप लोग प्लीज वो जो मरीज हैं, जो लोग इसको झेल रहे हैं काफी दिनों से, प्लीज उनको जरूर आप शेयर करिए। और कोई भी अगर कंफ्यूजन हो तो प्लीज कमेंट करिए मुझे। और ऐसी यूजफुल वीडियो देखने के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks.